मैं अनिका, मुझे बचपन से ही पढ़ने लिखने का बहुत शौक़ था। मेरे माता पिता ने भी हमेशा मुझे बहुत सपोर्ट किया। वो मुझे पढ़ा लिखा कर एक अच्छा और काबिल इंसान बनाना चाहते थे। मैंने ग्यारहवीं की पढ़ाई के लिए शहर में एक अच्छे और बड़े कॉलेज में एडमिशन लिया। इस कॉलेज से डिग्री लेने के लिए मेरे माता पिता ने मुझे शहर अपने चाचा के घर पढ़ने के लिए कुछ सालों के लिए भेजा हुआ था। यहाँ मेरी बड़ी बहन माही दो साल पहले ही चाचा चाची के पास रहने आई थी। मेरे चाचा और चाची भी बहुत अच्छे थे। उन्हें शादी के बाद कोई बच्चा नहीं हुआ, इसीलिए वे हमें ही अपनी बेटियां मानते थे। मैं एक दिन अपनी किताबों में खोई हुई थी। मेरे कंधे पर हाथ मारकर माही हंसकर कहने लगी, क्या यार तुम हर वक्त किताबों में घुसी रहती हो, कभी किताबों की दुनिया से बाहर निकल कर तो देखो, दुनिया कितनी हसीन और खूबसूरत है। वो बड़े प्यारे शब्दों से मुस्कुराते हुए कहने लगी। माही सिर्फ मेरी बड़ी बहन ही नहीं, मेरी बहुत अच्छी सहेली भी थी। मैंने कहा, नहीं यार, तुम जानती हो ना मेरे लिए पढ़ लिख कर कुछ बनना कितना ज़रूरी है। मम्मी पापा के हमसे बहुत उम्मीदें जुड़ी हैं। वो मुझे घूरते हुए बोली, बस करो यार, कहाँ मम्मी पापा लेकर बैठ गई, अब तुम भी मुझे लेक्चर दोगी। ये पढ़ाई वढ़ाई मुझसे नहीं होने वाली और ना ही मुझे कोई शौक़ है। ये तो ज़बरदस्ती मैंने मम्मी पापा के कहने पर कॉलेज में एडमिशन ले लिया, वरना मुझे पढ़ने लिखने का कोई शौक़ नहीं है। वो ये कहकर मोबाइल चलाते हुए बिस्तर पर लेट गई। इतनी देर में चाची आ गई और कहने लगी, तुम दोनों अब तक जाग रही हो, चलो सो जाओ, वरना सुबह कॉलेज के लिए लेट हो जाओगी। वो दूध का ग्लास लेकर दोनों के टेबल पर रखकर वहाँ से चली गई। दूध पीकर हम दोनों भी सो गए। आधी रात के वक्त किसी के खुसर पुसर की आवाज़ से मेरे कानों में आई, जिससे अचानक मेरी नींद खुल गई। देखा तो माही मोबाइल पर किसी से गप्पे मार रही थी। बचपन की जासूसी की आदत से मजबूर मैं चुपकर सोने का नाटक करके माही की बातें सुनने लगी। माही कह रही थी, जान फिर तुम कब मिलने आओगे, तब हम दोनों शॉपिंग के लिए जाएंगे। मुझे ये सारी बातें सुनकर झटका लगा। ये तो कोई लड़का है, माही किसी लड़के से बातें कर रही है, ये कोई दोस्त नहीं है। यही सोचते सोचते मेरी आंख लग गई। अगले ही दिन कॉलेज जाते वक्त रास्ते में माही कहने लगी, अच्छा सुनो अनिका, तुम आज अकेले ही घर चली जाना, मुझे थोड़ा सा काम है और काम से मुझे उस दोस्त के घर जाना है। मुझे घर आने में थोड़ा लेट हो जाएगा, मैं शाम तक घर आ जाऊंगी। मैंने उसे पूछा कि तुम क्या छुपा रही हो, मैं जानती हूँ तुम किसी लड़के से मिलने जा रही हो, ये सब सही नहीं है माही। मम्मी पापा ने हमें यहाँ पढ़ाई के लिए भेजा था, हम उनका विश्वास नहीं तोड़ सकते। वो मुझे घूरने लगी और बोली, यार क्या हो गया है तुम्हें, फिर से तुम मेरी मम्मी बन गई हो। तुम शायद रात को छुपकर मेरी और आकाश की बातें सुन रही थी। मैं उसे बहुत हैरान होकर देख रही थी और मैंने पूछा, ये आकाश कौन है? माही कहने लगी, अरे यार तुम तो मेरी इतनी फ़िक्र कर रही हो, आकाश कोई ऐसा वैसा लड़का नहीं, बहुत अच्छा है। मैं जल्द ही मम्मी पापा से उसके बारे में बात करूंगी और मुझे यकीन है वो भी आकाश के रिश्ते के लिए कभी मना नहीं करेंगे। मुझे माही की बातें सुनकर चिंता होने लगी। शायद माही शहर रहकर गांव के हालात भूल गई है। हालांकि मैं जानती थी कि हमारे गांव का माहौल और यहाँ शहर के लोगों में बहुत फ़र्क है।
यहाँ के लोगों में पसंद की शादी बिल्कुल आम सी बात है, जबकि हमारे गांव के लोग बहुत मासूम और छोटी सोच के लोग हैं। वो लड़के और लड़की की दोस्ती तो दूर, उन्हें एक दूसरे से बात तक करने को बहुत ही गलत समझते थे। शायद मैं यूं ही बात का बतंगड़ बना रही थी। यही सोचते सोचते कॉलेज आ गया और हम अपने अपने क्लास में चले गए। फिर यूं ही दिन गुजर रहे थे, लेकिन मेरा दिल न जाने क्यों माही के लिए बहुत फिक्र कर रहा था, जबकि वो तो मुझे अब आकाश से जुड़ी हर बात बताने लगी थी। उसकी दोस्ती आकाश के साथ बहुत ज़्यादा बढ़ रही थी। उसके साथ चुप चुप कर मिलना, रात भर उससे बातें करना, मुझे हर पल बस यही फिक्र लगी रहती कि मम्मी पापा ने अगर इस रिश्ते के लिए मना कर दिया तो माही का क्या होगा। नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। माही आकाश के लिए दीवानी हो गई है, वो कहीं कोई गलत कदम ना उठा ले। पर मुझे जिस बात का डर था आखिर वही हुआ। चाचा को इस बात की भनक लग गई और उन्होंने पापा को फ़ोन करके सब बता दिया। पापा ने माही को फ़ोन करके बहुत डांटा और उसे कहा कि वो अगले ही संडे शहर आकर उसे गांव वापस ले जाएंगे। माही पापा से बात करने के बाद बहुत दुखी हो गई। मैंने उसे समझाने की कोशिश की पर उसने कोई जवाब नहीं दिया और कमरे में सोने चली गई। अगली सुबह जब हम कॉलेज जाने के लिए घर से निकले तब माही बहुत नॉर्मल थी, जैसे कि कुछ हुआ ही ना हो। मैं उसे ऐसा देखकर हैरान हो रही थी, पर उसे कल के वाक़ये पर कोई बात नहीं करनी थी। हम अपने अपने क्लास चले गए। शाम हुई तो माही घर नहीं लौटी। हमने उससे बहुत कॉल किए पर उसने किसी कॉल का जवाब नहीं दिया। हम उसे सब जगह ढूंढने लगे। हम सब बहुत चिंता में थे। आधी रात मेरे मोबाइल पर रिंग बजी। मैंने देखा तो माही का मैसेज था। उसने कहा वो आकाश के साथ शादी करने वाली है और उसके साथ खुश रहेगी और अब घर कभी वापस नहीं आएगी। हम सब उसके इस फैसले से बहुत मायूस हुए। इस बात को अब एक साल होने आया। मैं छुट्टियों पर गांव अपने मम्मी पापा के पास जा रही थी, लेकिन उस एक साल में हम सब माही की वजह से बहुत बुरे हालात से गुजरे। मैं कई बार माही के ख्यालों में घूमती। मुझे काफ़ी सदमा लगा था कि माही ने जो किया वो वाकई हमने कभी अपने दिमाग में भी नहीं सोचा था। मैं गांव पहुंच चुकी थी। मैं अपने घर लौटकर बहुत खुश थी। मेरी मम्मी पापा मुझसे मिलकर बहुत खुश हुए। मेरी माँ की उदास आंखें माही को ढूंढ रही थी। माँ को माही की हरकत पर बहुत अफसोस हुआ था। मुझे आराम की सख्त ज़रूरत थी। मैं अपने कमरे में आराम के लिए लेट गई। मैं अब तक माही के सदमे से बाहर नहीं आई थी। मुझे नहीं मालूम था कि गांव आकर मेरे सर पर बहुत ही जल्द आसमान टूट पड़ेगा। अगले दिन मैं उठकर नाश्ता करने के लिए मम्मी के पास जा रही थी। तभी घर में लीना मासी, जो हमारे पड़ोस में रहा करती, वो आकर मम्मी से कुछ ऐसा कह रही थी कि हमारे गांव का सरपंच वो साठ साल का है, उस बुढ़े ने अपनी बेटी की उम्र की लड़की से शादी करके उसी लड़की को अपने घर लाया है। वही आदत से मजबूर मैं दरवाजे से कान लगा के उनकी बातें सुनने लगी। वो मम्मी से कह रही थी कि सुना है वो बुढ़ा बांझ है, इसीलिए अब तक उसने शादी नहीं की, लेकिन सुना है उसकी बीवी तो गर्भवती है। इतनी देर में लीना आंटी को किसी ने आवाज़ लगाई और वो हमारे घर से बाहर चली गई। उनके जाने के बाद मैं नाश्ता करते हुए मम्मी से पूछने लगी, मम्मी वो लीना आंटी क्या कह रही थी उस बुढ़े सरपंच के बारे में? वो बांझ है, उसने शादी कर ली, उसकी बीबी गर्भवती है, ये सब क्या चल रहा है?
मम्मी ने मुझे डांटा और कहने लगी, तुम आते ही जासूसी करने में लग गई। खबरदार अगर तुमने कुछ किया, इस मामले से दूर रहो। कुछ दिन के लिए आई हो, अपने काम से काम रखो। लेकिन मुझे उनकी बात कुछ समझ नहीं आ रही थी। मेरे मन में ख्यालों का सिलसिला शुरू हो गया। मैं सोच रही थी कि वो सरपंच तो है और अमीर भी, लेकिन बचपन से गांव में यही मशहूर है कि वो बुढ़ा बांझ था, इसीलिए सारी उम्र उसने शादी नहीं की और आज अचानक शादी, वो भी साठ साल के बुढ़ापे में, और वो भी इतने कम उम्र की लड़की से। और चलो एक पल के लिए मान भी लिया उस लड़की ने पैसों की लालच में शादी कर ली, लेकिन वो गर्भवती कैसे हुई? वो बुढ़ा तो बांझ था। मैं अपने आप से बात करने लगी और मन ही मन सवालों के जवाब ढूंढ रही थी, लेकिन मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। कोई तो मामला है, मुझे इसकी तह तक ज़रूर जाना होगा। कहीं वो लड़की किसी मुश्किल में तो नहीं? कहीं उस बुढ़े ने ज़बरदस्ती उसके साथ शादी तो नहीं की? नहीं नहीं, मैं ये नहीं होने दूंगी। मुझे सारा सच जानना है। गांव में ये सब क्या चल रहा है? मेरे दिल और दिमाग में एक हलचल मची हुई थी और इसके साथ ही साठ साल के बुढ़े और उसकी शादी की बातें आग की तरह गांव में फैल रही थी। इस तरफ उस सरपंच की शादी के चर्चे सुनाई दे रहे थे। अगले ही दिन सुबह फिर से लीना आंटी मम्मी से कुछ बातें कर रही थी। मैंने चुपकर उनकी बातें सुनी तो मेरा शक यकीन में बदल गया। वो कह रही थी, वो बुढ़ा खड़ूस बहुत सख्त दिल है, उसने अपनी बीवी को अपने हवेली में नहीं बल्कि कहीं जानवरों के बाड़े में रखा हुआ है। मम्मी ने हैरान होकर कहा, आप ये क्या नई खबर लाई है और ये सब आपको कैसे पता? आंटी कहने लगी, अपनी राधा है ना जो सरपंच की हवेली में काम करने जाती है, वही बता रही थी। बस ये सुनकर अब तो मुझे इस राधा से मिलना ही था। मैंने ठान लिया कि उस लड़की की मदद ज़रूर करूँगी, शायद वो किसी मुश्किल में है। भला इस तरह कौन अपनी बीवी को जानवरों में रखेगा? हैरत है, वो बुढ़ा खड़ूस सरपंच है तो क्या मतलब औरतों पर अत्याचार करेगा? ये सब नहीं होने दूंगी। मैं मम्मी को बिना बताए ही अगले दिन छुपकर से राधा से मिलने चली गई। राधा एक कच्ची उम्र की सेहतमंद औरत थी, लगभग चालीस साल से इस हवेली के काम कर रही थी। मैंने उससे जैसे ही सरपंच के बारे में पूछा तो वो घबराने लगी। उसके चेहरे का रंग उड़ गया कि मैं सरपंच के बारे में क्यों पूछताछ कर रही हूँ। लेकिन मेरे बहुत कहने पर जब उसने मुझे सारी बात डिटेल में बताई तो मेरे पैरों तले ज़मीन निकल गई। वो कहने लगी, सरपंच जी एक दिन शादी करके चोरी चुपके उस लड़की को हवेली में ले आए थे, जिसकी उम्र लगभग सिर्फ अठारह से बीस साल होगी। वो खड़ूस बुढ़ा जिस दिन से शादी करके लाया उसे जानवरों के बाड़े में रखता था। और तो और जुल्म की हद तो देखो, वो हवेली को वारिस देने के लिए इस लड़की को गर्भवती करने के लिए हर रात एक नया बैल उस लड़की के पास छोड़ जाता, क्योंकि वो खुद तो बांझ है जो खानदान को वारिस नहीं दे सकता। और आज देख लो, वो लड़की देखते ही देखते गर्भवती हो गई है। ये सुनकर तो मुझ पर आसमान गिर गया था। मेरा मुंह खुला का खुला रह गया। मैं ये सब सुनकर वहाँ से चल पड़ी। मुझे पूरा यकीन था वो लड़की ज़रूर किसी मुश्किल में है।
लेकिन उसके साथ उस बुढ़े की घिनौनी हरकत मैं सोच भी नहीं सकती थी। क्या अमीर लोग इतना भी गिर सकते हैं? मैं उस बुढ़े को सलाखों के पीछे करना चाहती थी, लेकिन मुझे पुख्ता सबूत अभी इकट्ठा करने थे। मैंने हवेली जाकर उस लड़की से मिलने की बहुत कोशिश की, लेकिन मेरी कोशिश हर बार नाकाम साबित हुई। एक दिन रात के वक्त मैं चुपकर घर से निकली और हवेली की तरफ बढ़ी। मैं हैरान हो गई कि वो बुढ़ा सच में बैल लिए इसी वाड़े की तरफ जा रहा था जहां उस लड़की को रखा हुआ था। अब रोज़ रात में चुपकर इस बुढ़े की हर हरकत पर नज़र रखने लगी। वो हर बार एक नया बैल उस औरत के पास छोड़ आता। अब वो तो गर्भवती भी है। आखिर ये सब क्या चल रहा है? मुझे जल्द ही इस राज से पर्दा उठाना था। आखिर बस मुझे अब सिर्फ इस लड़की को मिलकर सारी सच्चाई जाननी थी कि वो कैसे गर्भवती हुई, आखिर क्यों उसके साथ इस तरह हर रात एक बैल ने गुजारी। एक दिन मैं छुपकर हवेली की तरफ गई और मौका देखकर राधा की मदद से हवेली के पीछे वाले रास्ते की तरफ, जहां जानवरों का बाड़ा था, मैं उसमें चली गई। मेरे पास ये एक ही मौका था। अब मैं इस राज से पर्दा उठा सकती थी। अभी मैंने अंदर पैर रखे ही थे कि वो लड़की फ़ौरन घबरा गई। मुझे देखकर शायद वो डरने लगी और घूंघट ओढ़ने लगी। मैं उसे घूरने लगी, लेकिन मुझे उसका चेहरा ठीक से नज़र नहीं आ रहा था। मैंने तसल्ली भरे शब्दों में कहा, सुनो, तुम घबराओ नहीं, मैं तुम्हारी ही मदद करने के लिए यहाँ पर आई हूँ। मुझे पता है तुम इस अत्याचार में फंसी हुई हो। मुझे सारा सच बता दो, मैं तुम्हें यहाँ से आज़ाद कर सकती हूँ। लेकिन वो बहुत डरी हुई और सहमी हुई लग रही थी। वो मुझे देखकर कांपने लगी। मैंने कहा, क्या इस बुढ़े ने तुमसे ज़बरदस्ती शादी की है? उसने हाँ में सिर हिलाया। फिर मैंने कहा, क्या तुम अभी गर्भवती हो? उसने फिर हाँ में सिर हिलाया। मेरा अगला सवाल ये था, क्या वो बुढ़ा बांझ है? उसने फिर हाँ में सिर हिलाया। मैंने कहा, क्या वो तुम्हें गर्भवती करने के लिए और ख़ानदान को वारिस देने के लिए बैल लाता था? इस बार उसने कोई जवाब नहीं दिया। मैंने फिर से वही सवाल किया तो वो चुप रही। मैंने फिर कहा कि उसकी इस घिनौनी हरकत की सज़ा मैं उसे दिलवा कर रहूँगी। वो चुपचाप बैठी कांप रही थी। मैं फ़ौरन दौड़ती हुई पुलिस के पास पहुंची और सारा सच पुलिस को बता दिया और तुरंत ही पुलिस और सब गाँव वाले हवेली में जमा हो गए। आज मैं पुलिस के हाथों इस बुढ़े को गिरफ्तार करवाने ही वाली थी और इस लड़की को आज़ाद करवाने के लिए गांव वाले भी इकट्ठा हो गए थे, क्योंकि मैं सबको इस बुढ़े की घिनौनी हरकत की सच्चाई बता चुकी थी। जैसे ही पुलिस उस बुढ़े को हथकड़ी लगाते हुए वहां से ले जा रही थी, तभी घूंघट में एक लड़की वहां पहुंच गई जो बुढ़े की पत्नी थी। उसने कड़े शब्दों में कहा, रुको। मैं उस लड़की की आवाज़ सुनकर दंग रह गई। जैसे ही मैंने मुड़कर देखा, मेरे सिर पर आसमान टूट पड़ा। मेरी आंखें फटी की फटी रह गई। वो लड़की कोई और नहीं बल्कि मेरी बड़ी बहन माही थी। माही को अचानक इतने सालों बाद देखकर हम सब पर कयामत टूट पड़ी। मुझे तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा था। मैं बहुत घबरा गई थी। वह क्या चल रहा था? माही ने खुद गाँव वालों को सारी सच्चाई बताई। मम्मी पापा तो हैरत में आ गए थे, लेकिन इतने सालों बाद माही को देखकर वो बहुत खुश हुए थे।
मम्मी तो माही को प्यार से चूमने लगी। मेरी बच्ची तो कहाँ थी? माही मम्मी पापा से मिलकर बहुत खुश हुई थी और हाथ जोड़कर माफ़ी मांगने लगी कि मुझे माफ़ कर दीजिए, मैंने बहुत बड़ी गलती की। मैंने आकाश की बातों में आकर घर से भागकर उससे शादी कर ली थी। मैंने एकदम से कहा, कहीं वो आकाश ये सरपंच तो नहीं? वो कहने लगी, नहीं नहीं, वो एक धोखेबाज लड़का था, उसने मुझे धोखा दिया और इस तरह मैं जब गर्भवती हुई इस बच्चे को उसने अपनाने से मना कर दिया और वो मुझे धोखा देकर भाग गया और मैं इस हाल में बुरी तरह फंस चुकी थी। मुझे इस गांव में आकाश ही लाया था। मैं यहाँ आने से पहले ही नहीं जानती थी कि वो मुझे अपने ही गांव ले जा रहा है। जब मैं यहाँ आई तो खुद को छुपा कर रखने लगी। कुछ दिनों बाद जब मैं गर्भवती हुई तो आकाश मुझे यहाँ अकेले बेसहारा छोड़कर चला गया। मैं बहुत अकेली पड़ गई थी, लेकिन उस वक्त मेरी मदद इन्होंने की। उसने सरपंच की तरफ उंगली उठाकर इशारा किया, ये एक भले आदमी हैं जिन्होंने मेरी मदद की और मुझे इस ज़माने से छुपाकर इस हालत में सबकी नज़रों से दूर रखा और सब मेरे ही कहने पर किया, क्योंकि मैं गांव वालों के सामने नहीं आना चाहती थी। ये दुनिया घर से भागी हुई लड़की को किस नज़र से देखती है ये तो हम सब अच्छी तरह जानते हैं। और तो और मैं पेट से भी थी, मुझे ज़माना जीते जी मार देता। मेरी और आकाश की शादी पर भरोसा नहीं करते, क्योंकि जब इस बच्चे को उसके सगे बाप आकाश ने अपनाने से मना कर दिया तो ये ज़माने वाले बच्चे को कैसे अपनाते। और बैल वाली बात, मैंने एकदम सवाल किया तो माही हंस पड़ी और कहने लगी, मैंने कहा ना, दुनिया में एक मुंह दस बातें। जैसे मेरी हवेली में आने की भनक लगी, गांव वालों ने उसे अफवाह ही बना दी। ये सरपंच की शादी, कम उम्र की लड़की और बैल के साथ रात वगैरह वगैरह। बहुत ही घिनौनी बातें सुनने को मिली, जबकि उस आदमी ने मेरे सिर पर बाप बनकर हाथ रखा था और मुझे यहाँ हवेली में छुपा कर रखा था। और वो बैल उनके अपने हैं जिसे वो खेती में काम करने के लिए हर रोज़ खरीद लाते हैं और उनका शौक़ भी है जानवरों को पालना और उनकी देखभाल करना। मैंने कहा, लेकिन माही, तुम उस दिन क्यों चुप रही जब मैं चुप कर तुम्हारे पास मिलने आई थी? तभी तुमने मुझे ये सब कुछ क्यों नहीं बताया? माही ने कहा, क्योंकि मेरी गलती थी, इसीलिए मैं तुम्हें देखकर बहुत डर गई थी। तुम्हें यहाँ देखकर मुझे कुछ समझ नहीं आया और मैंने हर बात के लिए तुम्हें हाँ में जवाब दे दिया। मैं अपनी हरकत पर बहुत शर्मिंदा थी। मैंने गांव के सरपंच से हाथ जोड़कर माफ़ी मांगी। वो कहने लगे, कोई बात नहीं, तुम्हारी जगह कोई भी होता तो वो भी यही करता। गांव वालों के दिल भी सरपंच के लिए बिल्कुल साफ हो चुके थे। वो सब जान गए थे कि हर इंसान जो दिखाई देता है ज़रूरी नहीं हर बार गलत हो। कभी कभी बाहर से सख्त दिल रखने वाले लोग अंदर से उतने ही नरम दिल होते हैं। हम लोग माही को लेकर घर आ चुके थे। हम लोगों ने माही को माफ़ कर दिया। माही भी अपनी गलती पर बहुत शर्मिंदा थी। हम सब भी समझ चुके थे कि ज़रूरी नहीं आंखों देखा सच ही हो, हकीकत कुछ और भी हो सकती है और सुनी सुनाई बातों पर यकीन करने के बजाय उसकी अच्छे से जांच पड़ताल कर लेना ज़रूरी है। दोस्तों, उम्मीद है आपको कहानी अच्छी लगी हो। कहानी अच्छी लगने पर लाइक और शेयर ज़रूर करें और ऐसी कई दिलचस्प कहानियाँ सुनने के लिए आपकी कहानी सुनो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।